दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 और 4 अगस्त 2024 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे होंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को किस तरह से प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले 3 अगस्त 2024 के बारे में। तो श्रावण माह का कृष्ण पक्ष का शनिवार का दिन होगा। चतुर्दशी तिथि दोपहर तीन बजकर पचास मिनट तक रहेगी। इसके बाद अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। पुनर्वसु नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। इसके बाद पुष्य नक्षत्र शुरू हो जाएगा। वज्र योग सुबह ग्यारह बजे तक रहेगा। इसके बाद सिद्ध योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कर्क राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके अष्टम भाव में, और यहाँ से दूसरे भाव पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रदेव भी यहाँ कर्क राशि में विराजमान होंगे, यानी यहाँ सूर्य और चंद्र की युति आपके आठवें घर में होगी और दूसरे भाव पर दृष्टि डालेगी। राहुकाल का समय सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से सुबह दस बजकर पचपन मिनट तक होगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। यहाँ चंद्रमा कर्क राशि में विराजमान होगा। तो ऐसे में चंद्रमा की स्थिति के कारण आपके पारिवारिक रिश्तों में खटास आ सकता है, यानी परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंध खराब हो सकते हैं। आपके जीवन में कुछ स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी हो सकती हैं, तो ऐसे में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, खुद पर विश्वास रखना होगा और आगे बढ़ते रहना होगा, क्योंकि आपके द्वारा किए गए प्रयास सफल होंगे। अपने जीवन की परेशानियों से बचने के लिए अपने शब्दों पर नियंत्रण रखें। आज के लिए शुभ रंग डार्क ब्लू कलर होगा, यानी नीला कलर का होगा। दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से शाम पाँच बजे तक जरूरी काम आप कर सकते हैं। यह समय आपके लिए शुभ होगा और शुभ अंक छः होगा। नई नौकरी के बारे में अभी आप कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि क्या करें। ध्यान रखें कि अगर आप अपने गुस्से पर काबू नहीं रखेंगे तो आपको व्यावसायिक क्षेत्र में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ध्यान से सोचें और अपने भविष्य के उद्देश्यों को अपने सामने रखें। कुछ नया आजमाने से भी परहेज ना करें।
आज आपको अपने वित्तीय लक्ष्यों को लेकर सही तरीके से जागरूक रहना है। आज आपके सलाहकार आपको जो भी सलाह देंगे आपको यही प्रतीत होगा कि इससे मुझे फ़ायदा नहीं होगा, परंतु ये एक प्रकार से संवादहीनता की स्थिति है। आज आपको अपने लक्ष्यों को सही तरीके से जानने व पहचानने की आवश्यकता है। इसी के बाद आप इन तथ्यों को अपने सलाहकर्ताओं के साथ बांट सकते हैं। चंद्रमा यहाँ आपके आठवें घर में होगा, जिसके प्रभाव से आप अधिक बोलने वाले होंगे, आत्मसम्मान से युक्त होंगे और चिंतित रहने वाले होंगे। चंद्रमा की पूर्ण दृष्टि यहाँ आपके दूसरे घर पर होगी। सप्तम पूर्ण दृष्टि धन भाव पर पड़ने से यहाँ किसी महिला मित्र के द्वारा धन प्राप्ति के योग बनेंगे। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। परिवार का भी सपोर्ट मिलेगा। व्यापार में अच्छी सफलता के योग भी बनेंगे। यहाँ आप स्वाभिमानी होंगे। और आठवां घर मंगल और शनि के अंतर्गत आता है। मंगल यहाँ वृषभ राशि में विराजमान है, यानी आपके छठे घर में, और गुरु के साथ युति किए हुए हैं। साथ ही शनि देव कुंभ राशि में है, जो कि आपके तीसरे घर में है। तो ऐसे में यदि आपका पैतृक संपत्ति में कोई वाद विवाद चल रहा है तो उसे सुलझाने की कोशिश करें। बात करें 4 अगस्त 2024 की, तो श्रावण माह का कृष्ण पक्ष का रविवार का दिन होगा। अमावस्या तिथि शाम चार बजकर बयालीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद प्रतिपदा तिथि शुरू हो जाएगी। पुष्य नक्षत्र दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक होगा, फिर आश्लेषा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सिद्धि योग सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद व्यतिपात योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव और चंद्रदेव दोनों ही कर्क राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके अष्टम भाव में युति करेंगे। राहुकाल का समय शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट से शाम सात बजकर दो मिनट तक होगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर छः मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक होगा। 4 अगस्त का दिन आपके लिए बेहद भाग्यशाली साबित होगा, क्योंकि इस दिन पुष्य नक्षत्र होगा, यानी रवि पुष्य योग बनेगा। और पुष्य नक्षत्र को देवताओं द्वारा पूजे वाला पूजने वाला नक्षत्र बताया जाता है। ज्योतिष के अनुसार पुष्य को नक्षत्रों का राजा माना जाता है, इसलिए इसमें की गई खरीदारी विशेष फलदायी होती है। इस, इस नक्षत्र में खरीदारी का विशेष महत्व होता है। इसी प्रकार सर्वार्थसिद्धि योग भी इस दिन होगा, वह सभी प्रकार की सिद्धि देने वाला होगा।
इस योग के दौरान किए गए कार्यों में सफलता मिलती है। इसी के साथ मां लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। यहाँ बुध और शुक्र एक ही राशि में है, तो ऐसे में लक्ष्मी नारायण योग भी बना हुआ है। तो मां लक्ष्मी की कृपा से धन धान्य में वृद्धि होगी, सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। वैसे तो पुष्य नक्षत्र हर माह आता है, लेकिन जब भी है रविवार के दिन होता है तो रवि पुष्य नक्षत्र का संयोग बना बनता है, जो कि बेहद लाभदायी माना जाता है। इस योग में की गई खरीदारी स्थायित्व प्रदान करती है और सोना, चांदी, भूमि, भवन, वाहन, आभूषण सहित सभी प्रकार की खरीदारी करना इस योग में शुभ माना जाता है। तो ऐसे में घर परिवार में भी संबंध अच्छे होंगे और बच्चे आपकी शाम को खुशी की चमक लाएंगे। थकाऊ और उबाऊ दिन को अलविदा कहने के लिए एक बढ़िया डिनर की योजना बना सकते हैं। परिवार के साथ बाहर जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं। इससे पारिवारिक रिश्तों में भी मजबूती आएगी, आपसी प्रेम भाव बढ़ेगा, उनका साथ आपके शरीर में फिर से ऊर्जा भर देगा। केवल एक दिन को नज़र में रखकर जीने की अपनी आदत पर काबू करें। ज़रूरत से ज़्यादा वक्त व पैसा मनोरंजन पर खर्च ना करें। आपका मजाकिया स्वभाव सामाजिक मेलजोल की जगहों पर आपकी लोकप्रियता में इजाफा करेगा। प्रेमी एक दूसरे की पारिवारिक भावनाओं को समझेंगे। इस राशि के जातक खाली वक्त में आज किसी समस्या का समाधान निकालने की कोशिश कर सकते हैं। आज आपके वैवाहिक जीवन के सबसे अच्छे दिनों में से एक हो सकता है। अपने जीवन साथी या दोस्तों के साथ मूवी देखने आप जा सकते हैं। ऐसे में आपके रिश्ते काफ़ी अच्छे होंगे, परिवार का पूरा सपोर्ट मिलेगा, व्यवसाय में अच्छी बढ़त देखने को मिलेगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में भी इजाफा होगा। वैवाहिक जीवन में खुशियां दस्तक देंगी, आपसी अच्छी बॉन्डिंग होगी और प्रेमियों के लिए भी यह समय काफ़ी शानदार होगा। जो प्रेमी विवाह के बंधन में बंधना चाहते हैं उनकी बात अगले पायदान पर पहुंचेगी, जिससे आप काफ़ी प्रसन्न नजर आएंगे। तो यहाँ ग्रह नक्षत्रों का इशारा आपके जीवन में चार चांद लगाने का है, तो समय आपके पक्ष में होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।